यहाँ पर हमें तीन अलग-अलग क्रिस्टल स्ट्रक्चर दिख रहा है। ये पहला जो स्ट्रक्चर है ये बड़ा ही सिंपल स्ट्रक्चर है। यहाँ पर सामने की तरफ चार जो atoms हमें दिख रहा है ये एक प्लेन में है, एक वर्टिकल प्लेन में है, और पीछे की तरफ चार atoms जो है वो एक वर्टिकल प्लेन में है। उसी तरह से ऊपर की तरफ के चार atoms को अगर देखें तो ये एक हॉरिजॉन्टल प्लेन में है। उसी तरह से नीचे के चार atoms जो है ये भी हॉरिजॉन्टल प्लेन में है। तो ये बड़ा ही सिंपल एक स्ट्रक्चर है। अगर इनके पॉइंट्स को, सेंटर्स को हम मिला दे तो ऑब्वियसली इन आठ atoms के सेंटर्स को अगर मिला दे तो ऑब्वियसली हमें एक क्यूब मिलेगा। कुछ इस तरह का हमें क्यूब मिलेगा। अगर इसी क्यूब को एक के बाद दूसरा हम रखते जाएं तो फिर यही वाला क्रिस्टल स्ट्रक्चर, ये तो क्रिस्टल स्ट्रक्चर का एक छोटा सा पार्ट हम देख रहे हैं, यही वाला क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन जाता है। तो इसे कहा जाता है Unit Cell. और चूंकि ये बड़ा ही सिंपल Unit Cell है इसीलिए इसे प्रिमिटिव Unit Cell कहा जाता है। ये है प्रिमिटिव Unit Cell. आप गौर से देखें, अगर सेंटर्स को मिलाते हुए जो क्यूब बनेगा उस क्यूब के अंदर वाले हिस्से में पूरा एटम नहीं रहेगा बल्कि एटम का छोटा सा हिस्सा रहेगा। यहाँ पर इस एटम का छोटा सा हिस्सा हमें यहाँ पर दिख रहा है, उसी तरह से इस एटम का एक छोटा सा हिस्सा हमें यहाँ पर दिख रहा है। आप अगर कैलकुलेट करें तो आप ये पाएंगे ये जो छोटा सा हिस्सा है ये इस स्फीयर का वन एट्थ होता है। पिछले वीडियो में जहां पर हमने Unit Cell पे डिटेल्स में चर्चा किया था वहां पर हमने इसे देखा था, कैलकुलेट भी किया था, पता किया था और भी बहुत सारी चीज़ें हमने वहां पर पता किया था। इस वीडियो में हम जो करने वाले हैं वो ये कि Unit Cell के साथ एसोसिएटेड कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हम सॉल्व करेंगे और Unit Cell के साथ एसोसिएटेड कुछ टर्म्स, जैसे कि यहाँ पर ये जो Unit Cell है, इस Unit Cell का जो, जो विड्थ है या फिर कहें यहाँ पर हम इसे साइड भी कह सकते हैं, ये जो साइड है इस साइड के साथ और एक एटम के मास के साथ इसका जो density होता है, ये जो भी, जो भी element है, इसका जो बार है, इसका जो density होगा, उन, उनके बीच का जो इंटर रिलेशन है इस वीडियो में हम वो पता करेंगे। वेल, तो ये तो ये जो Unit Cell है, पहला वाला जो Unit Cell है जो कि बड़ा ही सिंपल है, इसे primitive, primitive cubic unit cell कहा जाता है। वेल, उसी तरह से अगर सेकंड वाले क्रिस्टल स्ट्रक्चर को आप देखें तो इसमें अगर बाहर की तरफ जो, जो atoms है, इन atoms के सेंटर्स को अगर हम मिला दें इस तरह से, बाहर की तरफ जो atoms है और एक जो पीछे है उसके सेंटर को अगर हम मिला दें तो इस तरह का हमें Unit Cell मिलेगा। इस Unit Cell को अगर एक के बाद दूसरा सेम स्ट्रक्चर अगर मिलाते जाएं तो ये वाला क्रिस्टल स्ट्रक्चर हमें मिलता है। यहाँ पर ख़ास बात ये है कि इसके सेंटर में हमें एक एटम मिलता है।
वेल, इस तरह का जो Unit Cell होता है, इस तरह के Unit Cell को कहा जाता है बॉडी सेंटर्ड। इसके बारे में भी लास्ट वीडियो में हमने बात किया था। इसे कहा जाता है body centred cubic unit cell, क्योंकि देखें यहाँ सेंटर्स को अगर मिलाते हैं, इन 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 atoms के बाहर की तरफ जो atoms हैं इनके सेंटर्स को अगर मिलाते हैं तो फिर हमें एक क्यूब मिलता है, इसीलिए ये क्यूबिक Unit Cell है। सो ये body centred cubic unit cell है। सिमिलरली इस, इस वाले अगर आप स्ट्रक्चर को देखें तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं ऊपर की तरफ ये जो पांच atoms है एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पे है, उसी तरह से नीचे भी पांच atoms हमें मिलेगा जो कि एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पे है। उसी तरह से यहाँ पर सामने की तरफ ये जो पांच atoms है, एक दो तीन चार पाँच, ये एक वर्टिकल प्लेन में है। उसी तरह से अगर दाहिनी तरफ देखें तो ये एटम, ये, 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 ये पांच एटम जो है एक वर्टिकल प्लेन में है। सो, इसका अगर इसके बाहर की तरफ जो, जो atoms है, कॉर्नर में जो atoms है, इनके सेंटर्स को अगर हम इस तरह से मिलाते हैं और एक यहाँ पीछे की तरफ है तो उसे मैं ड्रॉ नहीं कर सकता फ़िलहाल, तो इनके सेंटर्स को अगर हम मिलाते हैं तो फिर से हमें एक क्यूब मिलेगा, कुछ इस तरह का क्यूब मिलेगा और इसे हम कहते हैं face centred cubic unit cell, face centred cubic unit cell. इसके बारे में भी हम लोगों ने लास्ट वीडियो में बात किया था। अब यहाँ पर सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि एक क्यूबिक जो Unit Cell है, यहाँ पर एक एक Unit Cell के अंदर एटम का कितना हिस्सा है। पिछले वीडियो में हमने कैलकुलेट किया था इसे, चलिए उसे हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं। इस क्यूब के अंदर एटम का कितना हिस्सा होगा, तो यहाँ पर आप गौर से देखें कि आठ कॉर्नर्स में एटम का हिस्सा है और एक एक हिस्सा जो है, यहाँ पर एक एक पार्ट जो है ये एक स्फीयर का वन एट्थ है, एक एटम का वन एट्थ है। सो एट इंटू वन एट्थ, तो that is equal to one. So यहाँ जो कंटेंट है इस क्यूब के अंदर, वो कंटेंट एक एटम के वॉल्यूम के बराबर है। सिमिलरली अगर बॉडी सेंटर्ड का केस हम कंसीडर करें तो यहाँ पर वो नंबर होगा, number of atoms inside this unit cell, तो वो बराबर हो जाएगा। तो आठ कॉर्नर में जो हिस्सा है वो तो एक एटम के बराबर हो जाएगा, यहाँ पर जो केस हमने देखा था, और साथ ही साथ एक एटम जो है बीच में है, सो यहाँ पर one plus one that is equal to two. ये कैलकुलेशन भी हमने डिटेल्स में पिछले वीडियो में किया था, so that is equal to two. और उसी तरह से फेस सेंटर्ड का केस अगर हम देखें तो यहाँ पर देखें आठ कॉर्नर्स में आठ atoms तो है ही, एटम का हिस्सा, that is equal to one, एक एटम के बराबर है, और छः फेसेस में आधा आधा atoms है, that mean तीन atoms है, फेसेस में तीन atoms और कॉर्नर्स में मिला के एक एटम। सो टोटल यहाँ पर एटम जो है चार एटम का कंटेंट है इस Unit Cell के अंदर। अब यहाँ से आगे कुछ इंपॉर्टेंट कैलकुलेशंस हम यहाँ कर लेते हैं कि, कि ये जो Unit Cell है, लेट अस से कि Unit Cell का जो ये, ये साइड है, this side is equal to A, और एक एटम का जो मास है, so mass of an atom, mass of an atom, of an atom that is equal to m, let us say that is equal to m, और, और जो density है, density, density that is equal to d, तो इनके बीच जो रिलेशन होगा, ये ए, एम और डी, इनके बीच जो रिलेशन होगा वो रिलेशन हम पता करेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले देखें density, density, density जिसे हम डी से रिप्रेजेंट करेंगे, density is equal to, चूंकि, चूंकि Unit Cell को एक के बाद दूसरा फिर तीसरा इसी तरह से मिलाते हुए अगर हम रखते जाएं तो फिर हमें क्रिस्टल स्ट्रक्चर मिलता है। तो उस क्रिस्टल का जो density होगा वो इस Unit Cell का भी density होगा। मुझे ऐसा कहना चाहिए कि इस Unit Cell में जो density होगा, चूंकि एग्जैक्टली इसी को एक के बाद दूसरा रखते हुए हम पूरा क्रिस्टल स्ट्रक्चर बना सकते हैं, तो हम कह सकते हैं इसका जो density है, Unit Cell का जो density है, that is equal to the density of that crystal. तो density is equal to जो इसका density होगा, इस Unit Cell का जो density होगा, that is equal to the density of the crystal, और ये density होगा, इस, इस Unit Cell का density होगा मास ऑफ जो इस Unit Cell के अंदर है, मास ऑफ एटम कंटेंट, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ एटम कंटेंट, एटम कंटेंट मतलब मुझे नहीं पता फिलहाल तो, चलिए मान लेते हैं मुझे नहीं पता, हमें नहीं पता कि एक एक Unit Cell के अंदर कितना एटम है, वो भी कैलकुलेशन में आएगा। So mass of atom content divided by, मतलब Unit Cell के अंदर एटम का कितना कंटेंट है, कितना मास का एटम है, divided by volume of this unit cell, volume of the unit cell, the unit cell. अब देखिए मास ऑफ एटम कंटेंट हम क्या कह सकते हैं, यहां पर कितना मास होगा, हम कह सकते हैं that mass content is equal to number of atoms जो कि उस Unit Cell के अंदर होगा, जिसे कि हमने Z से रिप्रेजेंट किया है, कितना एटम है इस, इस Unit Cell के अंदर। इस केस में एक एटम है, इस केस में दो एटम है और इस केस में चार एटम का इक्विवेलेंट मास है। तो number of atoms inside that unit cell into mass of one atom, यहां पर देखें mass of one atom is m, सो ये हो जाएगा mass content inside the unit cell. और Unit Cell का वॉल्यूम, चूंकि हमने माना Unit Cell का जो, जो साइड है that side is equal to A, तो हमें पता है क्यूब का जो वॉल्यूम होता है दैट इज उसका साइड, uh, टू द पावर 3, उसका क्यूब हो जाता है ये। सो ये एक इम्पॉर्टेंट रिलेशन है, यहाँ पर हमने जो ये पता किया है ये एक बड़ा ही इम्पॉर्टेंट रिलेशन है और इसी को, इसी को हम आगे यूज़ करने वाले हैं। So density, density is equal to this thing Z, which is number of atom content या number of atom inside the unit cell into M, एक एटम का mass divided by A cube. अब यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि इस m को हम कुछ खास एक टर्म से सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। वेल, देखिए, mass of an atom, mass of an atom is equal to, हम कह सकते हैं कि इस element का जो मोलर मास है, किसी भी element का जो एटम है उसका मास इज इक्वल टू उसका molar mass divided by Avogadro number. Avogadro number होता है कि एक मोल में कितना, कितना पार्टिकल है। तो एक मोल का जो मास होगा डिवाइडेड बाय उसमें कितना पार्टिकल है, इस केस में हम कहेंगे कितना एटम है, अगर ये हम पता करें तो दैट इज इक्वल टू एक एटम का कितना मास होगा। यहाँ से देखिए हम कह सकते हैं कि एक एटम का मास अगर m हुआ, इसके साथ अगर आवोगाद्रो नंबर जितना एटम मिला के एक मोल बनता है, इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करें तो फिर हमें मिलता है उसका मोलर मास। तो वहीं से, वहीं से ये वाला फॉर्मूला आया हुआ है। तो उसे अगर हम यहाँ पर सब्सटीट्यूट करते हैं तो, तो हमें मिलेगा D, D density is equal to Z into molar mass divided by A cube into Avogadro number. So Avogadro constant भी इसे कहा जाता है। सो ये दूसरा वाला फॉर्मूला हो गया, उसी का एक दूसरा रूप हो गया। अब इनको यूज़ करते हुए हम कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला प्रॉब्लम जो है वो एनसीईआरटी का एग्जाम्पल 1.4 है। तो यहाँ पर कहा गया है कि कॉपर जो है, copper FCC face centred cubic unit cell होता है इसका। तो यहाँ पर उसका फिगर दिख रहा है। हमें पता है कि ऐसे केसेस में Z जो होता है that Z is equal to 4, तो Z का वैल्यू हमें यहाँ पर मिल गया। और इसका जो एज है, दैट मीन जो साइड है, दैट साइड एज, यहाँ पर ये जो एज है, चलिए मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट करता हूँ, ये जो एज है क्यूब का, that edge is equal to A, और उसी का वैल्यू यहाँ पर इस जगह पे दिया हुआ है 3.608 into ten to the power negative eight centimetre. और इसका जो डेंसिटी है, ये डेंसिटी गिवन है, तो यहाँ पर देखें जो फार्मूला हमने थोड़ी देर पहले देखा था, तो यहाँ पर उस फार्मूला को अगर हम यूज़ करें, हमें एटॉमिक मास पता करना है कॉपर का। सो एटॉमिक मास पता करने के लिए हम यहाँ पर वो जो फार्मूला है उस फार्मूला को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमने फार्मूला जो देखा था इस केस में, यहाँ से इस वाले फार्मूले को अगर हम लेते हैं, सो उस फार्मूले से हम कह सकते हैं, जैसा हमने देखा था, देखा था कि D density is is equal to density is equal to Z into molar mass divided by divided by A cube into Avogadro number. ये एक फार्मूला हमने देखा था और दूसरा फार्मूला हमने देखा था D is equal to Z into mass of an atom divided by divided by A cube. ये दूसरा फार्मूला हमने देखा था। चलिए देखते हैं कौन सा फार्मूला इजी होगा यहाँ पर यूज़ करना। वैसे यहाँ पर इस केस में जो गिवन है वो गिवन टर्म्स जो है वो z जो है ये गिवन है विच इज़ फोर, और साथ ही साथ डेंसिटी जो है, density is given, density is given which is eight point nine two gram per cubic centimetre density given है, और साथ ही साथ ए का वैल्यू जो है A is given, A is three point six zero eight into ten to the power negative eight इतना सेंटीमीटर। तो देखिए हम कौन सा फार्मूला यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। वेल, अगर हम ये दूसरा वाला फार्मूला यहाँ पर यूज़ करते हैं, इस वाले फार्मूला को यूज़ करते हैं, तो हम बड़े आसानी से एटॉमिक मास पता कर सकते हैं। वेल, यहाँ से, यहाँ से आप देखिए हमें पता करना है एटॉमिक मास, तो मास ऑफ एन एटम यहाँ से हम पता करें अगर, सो वो ग्राम में आंसर आएगा, फिर उसे हमें यूनिफाइड मास में कन्वर्ट करना होगा। सो, यहाँ पर इसी फार्मूला से आगे बढ़ते हुए हम कह सकते हैं कि m is equal to D into A cube divided by Z। Values put कर लेते हैं एक बार। यहाँ पर अगर हम वैल्यू पुट करें तो फिर d का जो वैल्यू है विच इज़ 8.92 इतना ग्राम और पर क्यूबिक सेंटीमीटर, ये जो क्यूबिक सेंटीमीटर है इसे मैं नीचे लिख रहा हूँ यहाँ पर, और ए क्यूब, ए क्यूब को मल्टीप्लाई करना, ए का वैल्यू यहाँ पर दिख रहा हमें, सो 3.608 into ten to the power negative eight इसका क्यूब और ये जो सेंटीमीटर है उसका क्यूब यूनिट जो है वो भी क्यूब्ड हो जाएगा। सो, यहाँ पर, यहाँ पर Z का वैल्यू जो है इस केस में Z का जो वैल्यू है that is equal to 4। तो यहाँ पर अगर हम इस कैलकुलेशन को करते हैं तो उसके लिए यहाँ पर हम कैंसिल कर देते हैं क्यूबिक सेंटीमीटर और क्यूबिक सेंटीमीटर को। यहाँ अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो फिर हमें जो मिलेगा यहाँ पर मास ऑफ एन एटम मिलेगा और वो ग्राम में आंसर आएगा। तो अगर यहाँ से हम उसे यूनिफाइड मास में कन्वर्ट करना चाहें, सो, सो यूनिफाइड मास में अगर हम कन्वर्ट करना चाहें तो हमें क्या करना होगा, हम मोलर मास निकाल सकते हैं। सो, यहाँ से मोलर मास, वैसे ये वाला फार्मूला अगर हम अप्लाई करते तो मुझे लगता है थोड़ा ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि इसमें ग्राम में आंसर आएगा और हम अगर यूनिफाइड, यूनिफाइड मास में आंसर चाहते हैं तो सबसे पहले मोलर मास पता करना होगा। सो मोलर मास पता करने के लिए हमें कुछ नहीं, ये जो आवोगाद्रो नंबर है यहाँ पर मल्टीप्लाइड हो जाएगा। हमें पता है mass of an atom into Avogadro number that is equal to molar mass. तो यहाँ पर ये जो भी वैल्यू यहाँ से निकल के आएगा इसके साथ आवोगाद्रो नंबर को हम मल्टीप्लाई कर दें अगर, Avogadro number, Avogadro number is equal to six point zero two two into ten to the power twenty three इतना पार्टिकल्स, इसीलिए इसे बेहतर होता है इसे आवोगाद्रो कांस्टेंट कहना। नॉर्मली ऐसा कह दिया जाता है कि Avogadro constant is a number, pure number, but it is not a number. ये प्योर नंबर नहीं है, it is some number of particles, इतना नंबर ऑफ पार्टिकल्स है। प्योर नंबर को, को कभी हम, हम बेस क्वांटिटी की तौर पे हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। वेल, सो यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हमें मोलर मास इसका मिलेगा। अगर हम कैलकुलेट करते हैं इस नंबर के साथ हम इसे भी मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एक वैल्यू मिलेगा, that value is equal to 63.1 इतना ग्राम मिलेगा। वेल, ये बताता है कि अगर इसका मोलर मास 63.1 ग्राम हुआ तो ऑब्वियसली एक एटम का जो मास होगा, इस कैलकुलेशन से हमें वो आंसर ग्राम में मिलेगा, एक ही एटम का मास हमें ग्राम में मिलेगा। लेकिन यहाँ पर इस तरह के कैलकुलेशन जो अभी हम लोग करने वाले हैं, यहाँ पर जो है वो यूनिफाइड मास में मिलेगा। So mass of an atom is equal to यही जो नंबर है, जो इसका मोलर मास है, यही नंबर इसे हम ग्राम के जगह यूनिफाइड मास के तौर पे रिप्रेजेंट करेंगे। So this is mass of an atom, copper atom का मास जो है यूनिफाइड मास के तौर पे हमने यहाँ पर रिप्रेजेंट किया। तो ये पहला प्रॉब्लम था। अब अगला एक प्रॉब्लम देखते हैं जो कि एनसीईआरटी का 1.3 है, एग्जाम्पल 1.3 है। यहाँ पर कहा गया है कि बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर है किसी का। यहाँ पर body centred, uh, cubic unit cell हमें दिख रहा है। सो हमें पता है ऐसे केस में Z जो होता है, that Z number of atom inside unit cell, that is equal to 2।
और यहाँ पर कहा गया है कि इसका जो एज है, ये जो एज है that edge is equal to A और उसका वैल्यू है 288 पिकोमीटर। इसे हमें सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना होगा क्योंकि बाकी जो वैल्यू है ये सेंटीमीटर में गिवन है, सो इसे हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे। डेंसिटी दिया हुआ है 7.2 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर और पूछा गया है कि इतने ग्राम में, इतने ग्राम में कितना एटम रहेगा, इस एलिमेंट का इतना ग्राम में कितना एटम रहेगा। तो अगर हम एक एटम का मास पता कर ले तो, अगर हम एक एटम का मास पता कर ले तो बड़े आसानी से पता कर सकते हैं कि इतने में, इतना में, इतना, अ, मास में कितना एटम रहेगा। सो उसके लिए जो हमने थोड़ी देर पहले फार्मूला देखा था वो फार्मूला भी हम यूज़ कर सकते हैं। हम ये वाला फार्मूला यूज़ कर सकते हैं, density is equal to Z into mass of an atom divided by A cube. ये फार्मूला यूज़ करते हुए यहाँ से आगे mass of an atom is equal to D into A cube divided by Z, ये हम ये फार्मूला अप्लाई करके हम बड़े आसानी से मास ऑफ एन एटम पता कर सकते हैं। वेल, अगर मान लें कि आप भूल गए, अगर फार्मूला भूल गए, चलिए एक बार फिर से यहाँ पर डिराइव कर लेते हैं। डिराइव करने का जो स्टेप्स होगा वो सेम नहीं होगा। इस केस में हम प्रॉब्लम के हिसाब से चीज़ों को डिराइव करते हैं। तो इस प्रॉब्लम के हिसाब से अगर हम आगे बढ़ते हैं तो फिर यहाँ से हम देखें क्या करने वाले हैं। यहाँ पर वॉल्यूम इससे हम पता कर सकते हैं, ये जो एज दिया हुआ इससे हम जो Unit Cell है उसका वॉल्यूम पता कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर डेंसिटी दिया हुआ है, तो Unit Cell का जो मास है ये हम मास पता कर सकते हैं। और हमें पता है कि Unit Cell के अंदर दो atoms है, तो एक एटम का मास हम पता कर सकते हैं। ऐसा हम इसीलिए कर रहे हैं, वैसे तो आप फार्मूला से भी आगे बढ़ के इसे डिराइव कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर हम ऐसा इसीलिए कर रहे हैं कि मोस्ट ऑफ द केसेस हम फार्मूला भूल जाते हैं और कितने सारे फार्मूला याद रखें, ये भी पॉसिबल नहीं होता कि सारा का सारा फार्मूला याद रहे। तो एक बार डिराइव भी कर लेते हैं। तो इस सिचुएशन के हिसाब से अगर हम डिराइव करते हैं तो हमें पता है कि, अ, ये जो एज है सबसे पहले इसे सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। सो ये edge that is equal to A, जिसे कि कहा गया 288 picometre, and picometre is equal to ten to the power negative twelve metre. अब इसे सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, तो सेंटीमीटर में अगर कन्वर्ट करें सबसे पहले तो मीटर के जगह अगर सेंटीमीटर लाते हैं तो फिर हम ये कह सकते हैं कि एक मीटर जो है 100 सेंटीमीटर यानी कि ten to the power two centimetre के बराबर है। सो इन दोनों को क्लब करें तो हमें मिलेगा ten to the power ten. So, so इसी को हम लिख सकते हैं two eighty eight into ten to the power ten इतना सेंटीमीटर। और वैसे अगर 10 के पावर को मल्टीप्लाई करते हुए चीज़ों को रिप्रेजेंट किया जाता है तो नॉर्मली ये जो नंबर होता है ये 10 से छोटा होता है।
और, और, और इसे 1 या उससे बड़ा होना होता है। दैट मीन इसे हमें 2.88 में कन्वर्ट करना होगा। 2.88। सो हमने 288 को 100 से डिवाइड किया है, तो पूरे इस वाले, इस वाले टर्म को हम 100 से मल्टीप्लाई करेंगे। अ, यहाँ पर माइनस होगा, यहाँ पर माइनस टेन होगा। वेल, सो, सो यहाँ पर हम अगर 100 से मल्टीप्लाई करें, टेन टू द पावर टू से मल्टीप्लाई करें, तो ये हो जाएगा ten to the power negative eight और इतना सेंटीमीटर। तो ये हमने ए का वैल्यू पता कर लिया है। अब यहाँ से देखिए डेंसिटी पता है और ए से, ए से हम वॉल्यूम पता कर सकते हैं। ए जो कि साइड है, यहाँ से आगे हम वॉल्यूम जो है विच इज़ ए क्यूब, ये हम पता कर सकते हैं। और हमें पता है, हमें पता है कि, कि डेंसिटी जो होता है, density, density is equal to mass divided by volume, density is equal to mass divided by volume. So यहाँ से हम कह सकते हैं कि मास जो होता है, mass is equal to, mass is equal to volume into density. So density into volume A cube है। यहाँ पर ये मास जो है एक एटम का मास नहीं है, क्योंकि देखिए डेंसिटी किसका है, Unit Cell का डेंसिटी है, और यहाँ पर जो वॉल्यूम है ये Unit Cell का वॉल्यूम है। सो ये मास जो है ये Unit Cell का मास है। ध्यान से देखिए, एक एटम का मास नहीं है, Unit Cell, इस पूरे Unit Cell का जो मास होगा, Unit Cell में एक एटम नहीं है, Unit Cell में, इस वाले Unit Cell में दो एटम्स है। सो ये Unit Cell का मास हो गया। सो Unit Cell का मास इस फार्मूला से हम पता कर सकते हैं। तो फिर mass of an atom, obviously चूंकि Unit Cell में दो Z number of, of atoms है या फिर दो एटम्स है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं दैट इज एम यू, एक Unit Cell का मास डिवाइडेड बाय कितना एटम्स है उस Unit Cell में, that is equal to mass of one atom. So, so यहाँ से हम कह सकते हैं D A cube divided by Z. एक दूसरे तरीके से हमने इसे डिराइव किया, सिचुएशन के हिसाब से हमने इसे डिराइव किया। अगर हम फार्मूला भूल जाते हैं उस केस में हमने इसे डिराइव किया। तो यहाँ पर अगर देखें मास ऑफ एन एटम, यहाँ पर एम जो है मास ऑफ वन एटम है, that is equal to D into A cube divided by Z. So उस वैल्यू को अगर हम यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं 7.2 इतना ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, सो उसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ पर cubic centimetre into A cube, A cube, A cube is equal to 2.88 into ten to the power negative eight, इसका क्यूब कर लेते हैं और ये जो सेंटीमीटर है ये भी क्यूब्ड होगा, सो क्यूबिक सेंटीमीटर ये हो गया ए क्यूब। और z का जो वैल्यू है वो z का वैल्यू 2 हम लोग यहाँ पर लिख रहे हैं। यहाँ पर क्यूबिक सेंटीमीटर और क्यूबिक सेंटीमीटर को चलिए कैंसिल कर देते हैं।
और फिर आगे आगे यहाँ से आगे बढ़ते हुए हमने एक एटम का मास पता किया है और 208 ग्राम में कितना एटम होगा ये हमें पता करना होगा। So so number of atoms in 208 gram, उस नंबर को हम n से रिप्रेजेंट कर लेते हैं। चलिए, that n is equal to must be equal to 208 gram में, 208 ग्राम में अगर एक एक एटम का मास m हुआ तो 208 ग्राम में 208 ग्राम डिवाइडेड बाय m, एक एटम का जो मास है उसे अगर डिवाइड करते तो हमें नंबर ऑफ एटम्स इस, इस अमाउंट में नंबर ऑफ एटम मिल जाएगा। सो ये वाला कैलकुलेशन अगर हम करते हैं, यहाँ से आगे बढ़ते हैं, सो ये वाला कैलकुलेशन अगर करें हम, थोड़ा सा मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर 208 ग्राम और यहाँ पर डिवाइडेड बाय, और ये वाला 2 जो है चूँकि ये m, m में डिनोमिनेटर में है, जो कि डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर होगा उसे हम न्यूमरेटर में भेज सकते हैं, और 7.2 ग्राम इंटू 2.88 का क्यूब, और ये जो 10 टू द पावर नेगेटिव 8 का क्यूब है इसे अगर हम न्यूमरेटर में भेजें तो ये हो जाएगा 10 टू द पावर 8 का cube, that mean 10 to the power 24। So इस वाले कैलकुलेशन को अगर हम करते हैं, ये वाला वैल्यू अगर हम पता करते हैं तो फिर हमें जो वैल्यू यहाँ पर मिलता है ये होता है two point four, two point four one eight seven. So two point four ही लिख रहा हूँ मैं, that is nearly equal to two point four into ten to the power twenty four. So 208 gram में इतने नंबर ऑफ एटम्स, इतने एटम्स होंगे। सो, इस तरह से आज के इस वीडियो में हम लोगों ने जो किया वो हमने, हमने सबसे पहले तो इंटर रिलेट किया डेंसिटी, और एक एलिमेंट का जो डेंसिटी है उस डेंसिटी के साथ number of atoms inside, uh, unit cell और एक एटम का मास और उसका जो वॉल्यूम है Unit Cell का वॉल्यूम, इनको हमने इंटर रिलेट किया और एक और तरीके से भी इसे हमने देखा कि कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में। पूरे प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और यहाँ स्क्रीन पे भी आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.